नमस्कार, आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट और मैं हूँ अभिषेक मिश्रा। जेडीयू के राष्ट्रीय संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा का वनवास खत्म होने वाला है। ये सवाल इसलिए है क्योंकि बिहार के बिहार में कैबिनेट विस्तार की सुगबुगाहट है। बिहार में ये कयास लगातार लगाए जा रहे हैं कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अपनी कैबिनेट का विस्तार करेंगे। नीतीश मंत्रिमंडल में ढेर सारे बदलाव होने हैं, उलटफेर होने हैं और खासकर जब से मुकेश सहनी का प्रकरण हुआ है, बीजेपी ने मुकेश सहनी को निपटाया, उनका मंत्री पद चला गया, वीआईपी पार्टी के तीन विधायक बीजेपी में आए हैं, तो जाहिर है उनके एडजस्टमेंट की भी तैयारी है, उनको एडजस्ट करने की भी रणनीति है, प्लान है। तो कैबिनेट विस्तार की संभावनाएँ नजर आ रही हैं, बल्कि तकरीबन यह तय माना जा रहा है। तो इसी से जुड़ा हुआ एक सवाल यह भी है और इन्हीं वजहों से यह सवाल यह भी है कि क्या जेडीयू के संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा का वनवास खत्म होगा। वनवास शब्द का इस्तेमाल हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उपेंद्र कुशवाहा तमाम राजनीतिक मुश्किलों से घिरे हुए थे। उपेंद्र कुशवाहा के सामने तमाम तरह की राजनीतिक चुनौतियाँ थीं। रालोसपा का विलय जेडीयू में हुआ और बड़े धूमधाम से रालोसपा का विलय जेडीयू में हुआ। बड़े शोर शराबे के साथ उपेंद्र कुशवाहा की एंट्री जेडीयू में हुई और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने दिल खोलकर उपेंद्र कुशवाहा का स्वागत किया, उनको गले लगाया, जेडीयू के राष्ट्रीय संसदीय बोर्ड का अध्यक्ष बनाया, पार्टी का जो संविधान था उसमें भी बदलाव किया उपेंद्र कुशवाहा के लिए। लेकिन उपेंद्र कुशवाहा का वनवास पूरी तरह से खत्म नहीं हुआ। आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं, कोई बड़ी भूमिका पार्टी में उनको नहीं मिली। नाम के संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष बनाए तो गए, लेकिन बहुत कोई बड़ी जिम्मेवारी उपेंद्र कुशवाहा संभाल रहे हों, कोई बहुत बड़ी भूमिका संभाल रहे हों, ये दिखा नहीं। जो हमारी समझ कहती है, हमारी समझ पर सवाल उठाने का अधिकार आप सबको है, लेकिन जो दिखता है वही मैं कहता हूं, जो दिखा है वो आप भी समझ रहे हैं। तो और दूसरी तरफ उपेंद्र कुशवाहा अपनी ही पार्टी के कई नेताओं द्वारा, यानी जेडीयू के ही कई नेताओं द्वारा नकारे जाते रहे। कुछ नेताओं ने तो उनको नेता मानने से भी इनकार कर दिया। अब खबर ये आ रही है, ये सवाल इसलिए है कि क्या उपेंद्र कुशवाहा का वनवास खत्म होगा, क्योंकि खबर यह आ रही है कि उपेंद्र कुशवाहा को नीतीश कैबिनेट में बड़ी जगह मिल सकती है। नीतीश की सरकार में, नीतीश सरकार में बड़ी जिम्मेवारी उपेंद्र कुशवाहा को मिलने जा रही है। कैबिनेट का विस्तार अगर होगा तो उपेंद्र कुशवाहा सरकार में रसूखदार चेहरा होंगे। उपेंद्र कुशवाहा की भूमिका बड़ी होगी अब बिहार की सरकार में। तो उपेंद्र कुशवाहा के नेताओं के लिए, उनकी पार्टी के नेताओं के लिए, जेडीयू के नेताओं के लिए, खासकर जो उनके समर्थक हैं, उनके लिए और खासकर जो रालोसपा से जेडीयू में आए हैं उनके लिए ये बड़ी खुशखबरी है। और बिहार की सियासी गलियारों से इस वक्त की एक बड़ी खबर है। उपेंद्र कुशवाहा के करीबू करीबी सूत्रों का दावा है, उन्होंने भी जो जानकारी दी है उसके मुताबिक उपेंद्र कुशवाहा बिहार में रसूखदार, बिहार की सरकार में रसूखदार पद पर आसीन हो सकते हैं। बिहार की सरकार में उनका रसूख बड़ा हो सकता है, उनका प्रमोशन होने जा रहा है या एक तरह से उनका वनवास खत्म होने जा रहा है। ये बड़ी जानकारी निकल कर सामने आ रही है सूत्रों के हवाले से। और आप जानते हैं कैबिनेट विस्तार को लेकर गहमा गहमी बिहार में तेज है। वीआईपी पार्टी के तीन विधायक जो बीजेपी में शामिल हुए वो दिल्ली में जेपी नड्डा से मुलाकात करते हैं। और भी कई तरह के घटनाक्रम हैं, अगर आप देखेंगे, याद करेंगे हाल के दिनों में तो आपको लगेगा कि घटनाक्रम उसी दिशा में बढ़ रहा है और कैबिनेट का विस्तार तो होना ही है। वीआईपी से बीजेपी में आए राजू सिंह का मंत्री बनना तय माना जा रहा है। बीजेपी और जेडीयू कोटे के कई मंत्रियों का डिमोशन तय माना जा रहा है, नए चेहरों को मौका मिलना तय माना जा रहा है। तो कई चीजें हैं। तो उपेंद्र कुशवाहा को लेकर ये बड़ी खबर, बड़ी जानकारी। इस पूरी खबर में इतना ही, इस पूरी रिपोर्ट में इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।